दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एक्सेल के तीन बहुत ही महत्वपूर्ण functions के बारे में, जो कि हैं IF AND OR। ये तीनों functions दोस्तों एक्सेल की logical functions के जो लाइब्रेरी है उसके अंदर मिलते हैं हमें। ये logical functions इसलिए हैं क्योंकि ये condition के बेस पे हमें रिजल्ट देते हैं। जैसे कि अगर मैं बात करूं कि अगर मैं कोई एक कॉइन को उछालता हूं और मैं चूज करता हूं हेड, तो अब मैं ये बोलूंगा कि अगर heads आया तो मैं जीता, नहीं तो मैं हारा। तो देखिए, अगर heads आया हो गई हमारी condition और जीता या हारा वो हो गए हमारे जो आउटकम्स हैं, जो स्टेटसेस हैं। तो इस तरह से ये function बहुत जगह यूज होता है क्योंकि हमारा सारा काम दिन भर में condition के बेस पे ही होता चला जाता है कि अगर इतनी सेल हुई तो कितना कमीशन, अगर इतने डिफेक्ट आए तो प्रोडक्ट हमें रखना है या छोड़ना है, अगर गाड़ी हमारी इतने किलोमीटर चली तो वो इकोनॉमिकल है या नहीं है। इस तरह से सारी चीज़ें कहीं ना कहीं condition बेस्ड होती हैं। तो दोस्तों, इन तीन functions को विस्तार से समझने के लिए मेरे साथ इस वीडियो में अंत तक बने रहिए। आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करिए ताकि आपको मेरा जब भी नेक्स्ट वीडियो आए तो उसकी नोटिफिकेशन आपके सेल फोन पे ज़रूर आ जाए। मैं हूं Lokesh Lalwani, Microsoft certified corporate trainer, और आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने इस चैनल में Learn With Lokesh Lalwani. तो दोस्तों, सबसे पहले हम लोग बात कर रहे हैं IF condition की। अब यहां पर हमने एक एग्जाम्पल लिया है जिसके अंदर हमारे पास एक कंपनी के कुछ सेल्स पर्सन्स मेंशन्ड है और उन्होंने कितने अमाउंट की सेल करी है। अब ये कंपनी ये कहती है कि अगर हमारा कोई भी एम्प्लॉय अगर एक लाख से ज़्यादा की सेल करेगा तो उसको हम उस सेल का दो टका कमीशन देंगे। तो दोस्तों, अभी यहाँ पर लिस्ट 10 एम्प्लॉयज़ की है, 10 सेल्स पर्सन की है। ये लिस्ट 500 सेल्स पर्सन की भी हो सकती है। तो एक एक के लिए इंडिविजुअली अलग-अलग ये कैलकुलेशन करना कहीं ना कहीं हमारा टाइम व्यर्थ करने वाली बात होगी। इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, सीधा-सीधा एक IF function लगाएंगे। तो देखिए, मैं ओपन करता हूं इक्वल टू IF, उसके बाद मैं प्रेस करता हूं टैब, तो सामने हमारे पास एक खुलता है Syntax. दोस्तों, अगर आपको Syntax के बारे में और जानना है तो मैंने एक अलग वीडियो बनाया जिसमें मैंने बताया कि function कैसे लिखा जाता है। बहुत ही विस्तार में वो वीडियो है, आप ज़रूर देखिए ऊपर आई बटन पे क्लिक करके।
बहरहाल यहाँ पर logical_Test जो सबसे पहला आर्ग्यूमेंट है वो है condition, जो कि है logical_Test। logical_Test दोस्तों मतलब है क्या condition. और दोस्तों condition यहाँ पर क्या है कि अगर उस सेल्स पर्सन की जो सेल्स है वो ग्रेटर देन इक्वल टू 1 लाख होती है, करेक्ट, अगर ऐसा होता है कॉमा, तो अब Value_if ट्रू, मतलब अगर ऐसा होता है तो अगर ये सच है कि ऐसा है तो मैं क्या शो करना चाहता हूं, Value_if ट्रू क्या शो करना चाहता हूं, तो वो मैं ये बोलना चाहता हूं कि ये कंपनी उसको 2 टका कमीशन देगी। किसके ऊपर? उसकी टोटल सेल्स के ऊपर। तो मैं उसकी टोटल सेल्स को दोबारा से सिलेक्शन देता हूं और इसको मैं मल्टीप्लाई करता हूं स्टार साइन जो हमारा एस्ट्रिक्स होता है उसको लगाकर 2 टका यहां पे मैं लिख देता हूं 2% कॉमा, ये है Value_if फॉल्स, मतलब अगर बाय एनी चांस अगर उस सेल्स पर्सन ने 1 लाख से कम की सेल करी है तो हम कमीशन की जगह क्या उसको बताना चाहते हैं। तो भैया मैं उसको ये बताना चाहता हूं कि देखिए कमीशन तो आपको नहीं मिल रही है, आपको कम से कम नेक्स्ट टाइम थोड़ा और परिश्रम करना पड़ेगा, वर्क हार्ड करना पड़ेगा ताकि आप नेक्स्ट टाइम कमीशन गेन कर सकें। तो ये जो वर्क हार्ड मैंने लिखा है यहाँ पर आप कुछ भी लिख सकते हैं, ज़ीरो भी लिख सकते हैं। अब मैं प्रेस करता हूँ दोस्तों एंटर, तो देखिए जो हमारे अर्जुन हैं उनको यहाँ पर कमीशन मिल जाती है। अब मैं इसको नीचे की तरफ ड्रैग करता हूँ यहाँ राइट बॉटम कॉर्नर से, तो आप देखते हैं इनको भी कमीशन मिल रही है। कहीं ना कहीं आप देखेंगे जैसे ही मैं यहाँ डबल क्लिक करता हूँ जिससे कि वो नीचे तक कॉपी पेस्ट कर देगा, तो जो लोग जैसे हैं सुनील जी जिन्होंने 1 लाख से कम की सेल करी है तो उनके लिए लिखा हुआ है वर्क हार्ड। तो दोस्तों इस तरह से एक condition के बेस पे आप आउटकम्स यहां पर दिखा सकते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं आगे की। कंपनी ये कहती है कि ये सिनेरियो थोड़ा सा वीक है, हम दूसरा सिनेरियो एक बार टेस्ट करते हैं कमीशन देने के लिए। इसके लिए मैं चाहूंगा कि हम नेक्स्ट वर्कशीट पे चलें जिस पे हमारा सिनेरियो थोड़ा सा डिफरेंट है, क्योंकि यहाँ सेल्स पर्सन की टोटल सेल्स ना देकर साथ में उनके प्रोडक्ट जो भी वो बेच रहे हैं उनकी सेल्स मेंशन्ड है। अब ये कंपनी कहती है देखो भैया हम जो कमीशन है वो टोटल सेल्स पे नहीं देंगे, हम कमीशन देंगे हर एक प्रोडक्ट के सेल के हिसाब से। मतलब वो ये कहते हैं कि देखिए आप 3 प्रोडक्ट बेच रहे हैं तो आपको कमीशन तभी मिलेगी जब आप तीनों के तीनों प्रोडक्ट कम से कम 50,000 हर एक प्रोडक्ट की सेल करेंगे। ऐसा नहीं हो कि आप एक प्रोडक्ट 1.5 लाख का बेच रहे हैं और एक प्रोडक्ट, प्रोडक्ट कुछ भी नहीं बेच रहे हैं, आपको इसलिए नहीं रखा गया। तो इसीलिए उन्होंने condition तीनों के ऊपर लगा दी। तो दोस्तों अगर आप याद करें तो बचपन में हम दो कंडीशंस पढ़ते थे, AND और। AND के अंदर हम बात करते थे, फर्ज करिए कि अगर एक बच्चा 3 एग्जाम्स में बैठ रहा है तो अगर condition A and D AND की लगी है तो उसको तीनों एग्जाम्स को क्लियर करना पड़ेगा अगर उसको नेक्स्ट क्लास में जाना है।
अगर वो दो एग्जाम क्लियर करता है और एक में फेल हो जाता है तो दोस्तों वो नेक्स्ट क्लास में नहीं जाएगा। ये बिल्कुल विपरीत हो जाता है और के लिए। और के केस में ये होता है कि अगर एक बच्चा तीन एग्जाम्स में बैठ रहा है और अगर वो एक में भी पास हो जाता है तीनों से, तीनों में, तो वो नेक्स्ट क्लास में चला जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर जो हम बात कर रहे हैं वो AND condition की कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि कंपनी ये कह रही है कि उसको हर एक प्रोडक्ट की, मतलब तीनों में उसको पचास हजार की वैल्यू से ज़्यादा की सेल करनी है। तो इसीलिए मैं फंक्शन ओपन कर, ओपन करता हूं दोस्तों, IF, उसके बाद टैब, उसके बाद देखिए मैं यहाँ पर इस फंक्शन को नेस्ट करने वाला हूँ AND के साथ। तो मैं जैसे ही AND लिखता हूँ तो आप देखते हैं AND एक फंक्शन अवेलेबल है। मैं प्रेस करता हूँ टैब। अब यहाँ पे इसका Syntax अगर आप देखते हैं तो logical one, logical two, logical three and so on. इसका मतलब इसमें आप बहुत सारी कंडीशंस डाल सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, जैसे कि मेरी पहली कंडीशन है ये वाली। क्या कंडीशन है कि जो अर्जुन की जो सीट कवर्स की सेल है बी थ्री, वो भैया ग्रेटर देन इक्वल टू पचास हजार होनी चाहिए, कॉमा इसके साथ साथ जो उन्होंने एलईडी लैंप्स की जो सेल करी है वो भी ग्रेटर देन इक्वल टू पचास हजार होनी चाहिए। साथ ही में जो उन्होंने अलॉय व्हील्स बेचे हैं उसकी सेल भी पचास हजार या उससे ज़्यादा होनी चाहिए। अब मैं कर दूंगा ब्रैकेट क्लोज। तो मैं ये बताना चाहता हूं कि ये जो पूरी AND की कंडीशन है दोस्तों, ये चेक कर रही है कि तीनों में पचास हजार है या नहीं है। और अगर इसकी आउटकम आती है ट्रू, मतलब अगर ये AND function हमें ये बता देता है कि हाँ ये बिल्कुल ठीक है कि अर्जुन ने तीनों में पचास हजार से ज़्यादा सेल करी है, तो मैं प्रेस करता हूँ कॉमा। अब मैं यहाँ पर क्या शो करना चाहता हूँ कि अगर ये AND की कंडीशन होती है ट्रू, तो दोस्तों बात होगी कि अगर ये ट्रू है तो टोटल सेल्स का उसको दो टका कमीशन मिल जाएगा। तो मैंने जो उसकी टोटल सेल्स है उसको दो परसेंट से कर दिया है मल्टीप्लाई। नहीं तो अगेन मैं ये बोलूँगा अर्जुन को कि आप थोड़ा सा और ध्यान दीजिए काम में और, और मेहनत करिए ताकि आपको नेक्स्ट टाइम कमीशन मिल सके। मैं अब प्रेस करता हूं एंटर, तो देखिए यहां पर अर्जुन कहीं ना कहीं चूक गए हैं क्योंकि सीट कवर्स में तो उनके पचास हज़ार से ज़्यादा सेल हैं, पर एलईडी और अलॉय व्हील्स वो पचास हज़ार से ज़्यादा बेच नहीं पाए हैं। अब मैं थोड़ा नीचे ड्रैग करता हूं तो देखता हूं कहां तक ये बात बनती है। ये दीपक भी चूक गए हैं, अनुज भी चूक गए हैं, देवांग, जी हाँ देवांग पटेल ने बड़ा ही बैलेंस बनाते हुए तीनों प्रोडक्ट की जो सेल है वो पचास हज़ार से ज़्यादा करी है, इसीलिए उनको जो कमीशन है वो दो परसेंट मिल गया है। मैं यहाँ पर डबल क्लिक कर देता हूँ ताकि सबके लिए मेरे पास रिजल्ट आ जाए। और सामने दिख रहा है कि सिर्फ दो लोग हैं जिनको पचास हज़ार से ज़्यादा सेल जिन्होंने करी है हर एक प्रोडक्ट की, और इसी वजह से उनको कमीशन मिल गया है। अब कंपनी कहती है कि हम एक सिनेरियो और रख सकते हैं। डेटा इसी तरह का ही होगा, अगर हम आगे बढ़ें नेक्स्ट वर्कशीट में तो डेटा इसी तरह का है, पर वो ये कहते हैं कि अगर कोई भी एम्प्लॉय हमारा अगर किसी भी एक प्रोडक्ट की सेल पचास हज़ार से ज़्यादा कर देगा तो हम उसको उसकी टोटल सेल का दो परसेंट कमीशन दे देंगे। बड़ी ही दयालु कंपनी है। तो अगर ये ऐसा करती है तो अब यहाँ पर हम ये बात करते हैं कि हम ये फंक्शन कैसे लगाएं। तो मैं बोलता हूँ इक्वल टू IF टैब। अब देखिए तीनों में से किसी एक की बात हो रही है तो मैं एंड की जगह बात करूंगा दोस्तों और की। यहां पर हमारा आता है सीट कवर की जो वैल्यू है वो होनी चाहिए ग्रेटर देन इक्वल टू पचास हजार, कॉमा इसी तरह से एलईडी लैंप्स की जो सेल है वो भी होनी चाहिए ग्रेटर देन इक्वल टू पचास हजार, या अलॉय व्हील्स की सेल होनी चाहिए ग्रेटर देन इक्वल टू पचास हजार। ब्रैकेट कर दिया मैंने क्लोज, तो ये हो गया हमारा और फंक्शन कंप्लीट। अब ये और फंक्शन ये बताएगा कि अगर तीनों में से, तीनों सेल्स की जो वैल्यूज है, तीनों में से किसी एक में भी अगर पचास हजार से ऊपर वैल्यू है तो कॉमा उसको क्या मिलना चाहिए। तो दोस्तों बात वही बनेगी कि टोटल सेल्स का उसको मिल जाएगा दो टका कमीशन, नहीं तो फिर अगेन हम लोग बोल सकते हैं उसको कि भैया थोड़ी और मेहनत करिए और नेक्स्ट टाइम अचीव करिए अपनी कमीशन। ब्रैकेट क्लोज, एंटर। तो देखिए इनको कमीशन मिल गई है क्योंकि इनके जो सीट कवर्स की वैल्यू है वो पचास हज़ार से ज़्यादा है। फ़र्क नहीं पड़ता कि बाकी दोनों में पचास हज़ार से ज़्यादा है या नहीं है। अब मैं नीचे की ओर बढ़ता हूँ। हम में से कोई ऐसा सेल्स पर्सन है जिनकी ऐसा कुछ है तो वो हमें दिख रहा है। सुनील हैं जिनकी एक्चुअल में जो वैल्यू है वो तीनों में ही पचास हज़ार से कम है, बस उनको छोड़कर बाकी सबको कमीशन मिल गई है। तो दोस्तों आशा करता हूँ इस सैंपल डेटा से आपको समझ में आ गया होगा कि IF AND और कहाँ पर अप्लाई हो सकता है। आप अपने काम से इसको कोरिलेट करिए और ट्राई करिए कि कहाँ पे आप इसको यूज़ कर सकें। अगर आपको कोई भी डिफ़िकल्टी आती है तो इस कमेंट सेक्शन में नीचे आप लिख सकते हैं, अपनी क्वेरी डाल सकते हैं और आप ये भी बता सकते हैं कि और किस फंक्शन पे आप चाहते हैं कि मैं वीडियो बनाऊं, इस तरह से सैंपल डेटा बनाऊं। अगर आपके पास कोई सैंपल डेटा नहीं है या आपका वर्किंग डेटा नहीं है तो आप इस फाइल को भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन पे दे दिया है, डाउनलोड करके आप इसके ऊपर आराम से प्रैक्टिस कर सकते हैं। अगर आप अपने या अपने कलीग की एक्सेल नॉलेज को इम्प्रूव करवाना चाहते हैं प्रोफेशनली तो आप हमें कॉल कर सकते हैं। नीचे स्क्रीन पे नंबर आपको दिख रहा है, यहाँ पर तुरंत कॉल करिए और कोई भी अपनी training नीड को आप डिस्कस कर सकते हैं। आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करिए ताकि आपको मेरा जब भी नेक्स्ट वीडियो आए तो उसकी नोटिफिकेशन आपके सेल फोन पे ज़रूर आ जाए।
टेक केयर दोस्तों, बाय बाय।